आप मुझे बताइए कि समस्या का समाधान कैसे निकाला जाए बीरेंजी बताइए देखिये ये वक्त है कि सत्ताधारी दल को आठ माईने की सांदोलन पर आज नहीं तो कल बात करना होगा उत्तर प्रदेश देश का बहुत बड़ा राज्य और वहां पर ये अंदोलन चल रह है और बीजेपी को पंचायत के चुनाओं से ये सबग लेना पड़ेगा कि पश्मी उत्तर प्रदेश में अगर उसका सफाया हो गया तो क्यों हो गया मैडम सांद हो जाई है आपन बात करते हैं गुस्ता नहीं करिए शांद है वह उसका संकेत अगर नहीं समझ पा रही है बीजेपी तो उसको इसका नुकसान तो विधान सवाद चुनाओं में भी होगा उत्तर प्रदेश में किसान आठ महीने से अंदोलन कर रहा है राकेश ठिकायत और उनके साथ ही अब सरकार उन पर बात करे संसोधन करे कोई रास्ता निकाले ये वह जाने लेकिन अगर से ये मामला चालू हो गया तो आप समझेए कि सितंबर अक्टूबर नुवंबर दिसंबर कुल चार महीना ही तो चुनाओं का बचेगा तीन से चार महीने में ही चुनाओं माहौल बनेगा और बिगड़ेगा तो किसानों को तो अब मनाना होगा बीजेपी को अगर राकेश ठिकायत को यूपी में अंदोलन और पंचायत करने से मना लेती है तो वो इसका फाइदा उठा सकती है अन्यता उनकी जो महा पंचायते हैं यह यूपी की सियासत में टर्निंग पाइंट साबित होंगी यह चेतावनी है यह संकेत है अगर इसको नहीं समझ रहे हैं तो यह नुकसान उठाएंगे और देखिए कुल मिलाकर यह है कि बीजेपी की सरकार है पांच साल से उत्तर प्रदेश में एंटी इंकम बैसी का जो होट होगा किसान अंदोलन पश्चिमी उत्तर प्रदेश में हैं विकास के जो काम है करोना का अलग मामला है कितने पर आप पॉंट लेंगे और कैसे लेंगे और जब आपको लेने के लिए तमाम सारे सवालों का सामना करना पड़ेगा तो उसके जवाब आपके नेता कैसे देंगे पश्चिम के बहुत सारे बिधायक और मंत्री डरे हुए हैं कि यह अंदोलन उनको बहुत नुक्सान पहुंचाए अब पता नहीं क्यों इस पर बाकित रहे हुए हैं लेकिन जी राकेश टिकायच जो अंदोलन कर रहे हैं उसको आठ महीने से कहा जा रहा है कुछ लोगों का चंद लोगों का या अराजयक तत्तु रहे उसमें या जो भी हो लेकिन इतना जरूर है कि किसान अन्य दाता है ये बात जरूर है कि संगहर का जो समय होता है उसमें आदमी अकेला होता है लेकिन जिस दिन वो सफलता हासिल कर लेता है सारी दुनिया उसके सामने जुख जाती है और जिस जिस पर इस संसार ने हसा है उसी को ये सफलताएं मिली हैं तो ये राजनेतिक दल भले अपनी लड़ाई लड़ें लेकिन अगर जंता ने इसको अंदोलन को अपना अंदोलन मान लिया तो बीजेपी का वड़ा नुकसान होगा और लोग ये बात को जानते हैं कि किसान इतना असानी से मानने वाले नहीं है मायन सिंग टिकायत को भी लोग जानते हैं और राकेश टिकायत को भी आज राकेश टिकायत देश में किसानों के बड़ी पहचान बने हैं अब पता नहीं क्यों केंसरकार ने इसको भीच में अधर में छोड़ रखा है और यूपी का चुना उनके सर पर है अब वो देखें तेंग करते हैं क्या करते हैं लेकिन सोर सराबे से नहीं किसान को धान का मूल कितना मिला इस पर बीजेपी नहीं बोलती है बीजेपी ने अपनी सरकार के समय में गन्य का दाम कितना बढ़ाया इस पर अब वो नहीं बोलती है वो जब विपक्ष में आएंगे तब इस पर सब बोलेंगे डीजल जो है वो किसान को कोई सस्ता नहीं मिल रहा है जिस दाम पर पूजी पती खरीद रा जिसके जेब में पैसा है और नहीं उनके बच्चों की स्कूल फीस उतने जाती है उनको बाजार से दूसरे जो समान खरीदने पड़ते हैं तो यह बात अगर इस बात को लोग समझेंगे तो जल्दी बाते हल हो जाएंगी लेकिन फिलहाल चलिए जै आज पीड़ा ना दिखे इसमें सियासत दिखे लेक विपक्ष इसको हत्याये गा लोकेगा अब य विपक्ष को अगर कोई हत्यार न देना चाहे तो सत्ता हाहिज दल इस पर बात कर सकता है ब़ paved हम सब को इस देश के अनदाता और किसानों के साथ रहना होगा और अंतिम दम तक रहना होगा क्योंकि उनसे हमारा आपका पेट भरता है हमारा देश चलता है कि जो तुम कर रहे हो वो हम देखते हैं और किसानों पर होते सितन देखते हैं और किसानों की मेहनत नस्रम देखते ह बस उनकी बगावत और दमोखम देखते हैं जिने अन धाता बुलाती है दुनिया अब उनकी परिस्थितियां हम भी सम्-देखते हैं तुम्हारी निगावों पर पट्टी बंढ़ी है मगर खुदा की कसम हम सम्-देखते हैं बहुत-बहुत कहते हैं न कैलाश गौतम ने एक जिगर लिखा था कि तेज धूप और नंगे पाओं वो भी रेगिस्तान में मेरे जैसे जाने कितने हैं इस हिंदुस्तान में और जोता बोया सीचा पाला बड़े जतन से देखा भाला और खड़ी